अमेरिका में राश्ट्रपती चुनाव के लिए योधा मैदान में उतराएं अगामी राश्ट्रपती चुनाव को लेकर इस वक्त राजनीती पूरी तरहां से गरमा गई हाली में ट्रम्प को विज़ई बनाने के लिए पतनी और अमेरिका के फर्स लेट मेलानिया ट्रम्प ने क्राउड को संबोधित किया था डॉनल्ड ट्रम्प के लिए आई भीड को संबोधित करते हुए मेलानिया ट्रम्प ने रिपबलिकन नैशनल कन्वेंशन की दूसरी रात को राश्ट्रिपती ट्रम्प के लिए जमकर आवाज बुलन की इस दौरान मेलानिया ने कहा था कि ट्रम्प कोई परंपरागत राजनेता नहीं है वो सिर्फ शब्दों का सहारा नहीं लेते बलकि वो कारेवाई की मांग करते हैं मेलानिया द्वारा ट्रम्प के सपोर्ट में दिये भाशन के बाद अब पिछला राश्ट्रिपती चुनाव हार चुकी हिलरी क्लिंटन ने ट्रम्प पर निशाना साधा है इसके साथ ही हिलरी ने एक फोटो भी शेर किया जिसमें कुछ लोगों ने तक्ते पकड़े हुए हैं इन तक्तों पे लिखा है ट्रम्प फेल्ट वन लाक एटी थाउजन डायट इसका सीधा सीधा मतलब है कि ट्रम्प प्रिशासन में एक लाक असी हजार अमेरिकी लोगों की बेवजह मौत होई है इससे पहले भी हिलरी ने जो बिडन को एक सला दी थी जिसमें उन्होंने कहा था कि चाहे कुछ भी हो जाए तीन नवंबर की रात को ट्रम्प से हार बिलकुल नहीं माननी है क्लिंटन ने कहा कि साल 2016 में चुनाव की रात को उन्होंने हार मान ली थी लेकिन अब ऐसा बिलकुल भी नहीं किया जाएगा कोरोना वाइरस में हमारी के कारण मेल इन वोटिंग सिस्टम के चलते इस बार नवंबर में होने वाले चुनाव में विजेता का पता लगने में जादा समय लग सकता है ट्रम्प पर हमलावर होई हिलरी ने कहा कि इस साल चुनाव की दिन ट्रम्प को बहुत कम फायदा मिलने की उमीद है ऐसे में जो बिडन को किसी भी परस्तिती में हार नहीं माननी चाहिए आपको बता दें, डेमोक्रेट पार्टी की अनुभवी नेता हिलरी क्लिंटन साल 2016 में राष्ट्रपती डॉनल्ड ट्रम्प से चुनाव में हार गई थी इस बाद ट्रम्प के प्रतिदवन्दी के रूप में डेमोक्रेट के उम्मीदवार जो बिडन है हाला कि पबलिक ओपीनियन पॉल्स के मताबिक इस बाद डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार बिडन उनके लिए कड़ी चुनावती साबित हो सकते हैं अब बिडन और ट्रम्प में से कौन बाजी मारता है ये तो वक्त ही बताएगा अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए साती देश-दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए सबस्क्राइब कीजिए TV9 भारतवर्श